आज हम instant peda mithai की रेसिपी शेयर करेंगे। ये बहुत ही डिलीशियस बनते हैं और बनाने में सिर्फ सिर्फ पाँच मिनट का टाइम ही लगता है। तो जब भी आपको मीठा खाने का मन हो या किसी भी फेस्टिवल में फटाफट से बनाना हो तो इस मिठाई को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसान पेड़े की रेसिपी है। तो चलिए देख लेते हैं फटाफट से हमने कैसे बनाया है। तो सबसे पहले फ्राई पैन को हम गैस पर चढ़ा देंगे। अब दो टेबल स्पून के करीब घी ऐड कर देंगे। तो दो चम्मच के करीब मैंने घी ऐड कर दिया है। अब आधा कप के करीब हम दूध ऐड करेंगे। तो दूध भी हमने ऐड कर दिया है। अब इसमें जाएगा हमारा एक कटोरी भरकर milk powder. Dairy milk powder छोड़कर आप कोई भी ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं। और आधा कप पिसी हुई चीनी हम लेंगे। जितना मैंने दूध लिया था उतना चीनी भी मैंने लिया है। चीनी को मैंने मिक्सी में पीस लिया था। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम मैंने एकदम स्लो रखा है। हाई फ्लेम पर मिक्स नहीं करें, नहीं तो इसमें लम्स आ जाएगा और ये अच्छे से बराबर मिक्स नहीं हो पाएंगे। इसे मिक्स करने में एक से डेढ़ मिनट का टाइम लगेगा। ये फटाफट से मिक्स हो जाते हैं। ये देखें कितने फटाफट से मिक्स हो गए हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है मिक्स होने में। और ये देखें मिक्स इकट्ठा भी होने लगे हैं। मिक्स पैन भी छोड़ दिया है। पर हम अभी एक मिनट तक और इसे पकाएंगे, जब तक कि ये फ्राई पैन अच्छे से ना छोड़ दे। जब इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी आ जाए तो आप समझ जाएं ये एकदम रेडी है। ये आप देख सकते हैं बैटर हमारे बिल्कुल भी नहीं चिपक रहे हैं पैन में और ना ही स्पैचुला में भी चिपक रहे हैं। तो अभी हमारे मिक्स तैयार हो चुके हैं। मैंने गैस का फ्लेम भी बंद कर दिया है। अब मिक्स को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मिक्स को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। मिक्स को ठंडा नहीं करेंगे, गरम मिक्स के ही पेड़े बनाएंगे। अब इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे। अब इसे गोल गोल घुमाकर इसका पेड़ा बना लेंगे। इस तरह से पेड़े बना लेंगे। तो एक पेड़ा मैंने बना लिया है और इसी तरह से हम सारे पेड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात याद दिला दूँ, मेरी ये मिठाई की रेसिपी थोड़ी बहुत अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इसी तरह से आप पेड़े बना सकते हैं। अगर आपके पास पेड़े बनाने की मशीन है तो बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाएगा। हाथों से इतने अच्छे से पेड़े नहीं बनते हैं। तो बाकी के सारे पेड़े इसी तरह से बना लेंगे। तो ये देखें इस तरह से मैंने सारे पेड़े बना लिए हैं। तो देखा आपने ये मिठाई कितने फटाफट से बनकर तैयार हुए हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है।
और अब थोड़े से पिस्ता के कतरन और केसर से गार्निशिंग कर देते हैं। तो केसर और पिस्ता से गार्निशिंग भी मैंने कर दी है। और आप देख सकते हैं हमारे peda mithai कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। जितना देखने में अच्छा है उससे कहीं ज़्यादा खाने में भी टेस्टी हैं। तो अगर आपको मिठाई जल्दी तैयार करनी हो तो ये मिठाई ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़े के बनेंगे। तो फ्रेंड्स, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।